गैस कि आप लोग भी अपने GD Cylindries गेम में Clio Mods को इंस्टॉल करना चाहते हो बढ़ आपको नहीं पता कि Clio Mods को कैसे इंस्टॉल करते हैं तो आज की वीडियो स्पेशली आप के लिए है आज मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि कैसे आप लोग Clio Mods को अपने GD Cylindries गेम में इंस्टॉल कर सकते हो सबसे पहले बात करते हैं कि Clio Mods होते क्या है तो Clio Mods का एक टाइप है और इसका हम लोग यूस करते हैं Mods को इंस्टॉल करने के लिए जो भी Mods Clio को सपोर्ट करते हैं हम लोग उनको Clio Mods बोलते हैं सबसे पहले बात करते हैं कि आपको Clio Mods को डाउनलोड कहां से करना है तो Clio Mods को डाउनलोड करने के लिए आप एक GD Insight वेबसेट पर जा सकते हो GD Insight पर आपको काफी सारे Mods मिल जाते हैं आपको उपर GD 70s का section मिल जाएगा आपको इस पर क्लिक करना है and then आपको जानोगो mods के section में mods के section पर क्लिक करने के बाद आपको यहापर एक option मिलता है Clio Mods का तो आपको इस पर क्लिक कर देना है and यहापर आपको different type of Clio Mods मिल जाते हैं आपको अपने according किसी भी mod को download कर सकते हो and फिर हम लोग बात करेंगे इस mod की installation की अब जैसे आपको किसी भी mod को download कर लिते हो GD Insight से अब बात आती है कि इसको install कैसे करना है तो इनको install करना काफी जादा easy होता है बट आप लोग Clio Mods को अपने game में directly install नहीं कर सकते हो आपको अपने game में कुछ changes करने पड़ेंगे and आपको अपने game में और भी कुछ basic mods को install करना है उसके लिए आपको कुछ नहीं करना आपको इस file को download करना है इसके link आप ओंट जिए description box में मिल जाएगी file को download करने के बाद इसको अपने PC में extraid करना extraid करने बाद जो folder में लेगा simple इसको open करना अब इसके दरा आपको खाफे सारे basic mods मिल जाएंगे and आपको क्या करना है आपको सारी file को select करे copy करना है and आपको GDN Indies game folder में सारी files को paste कर देना है आपको सारे replace को option भी आजगा सारी files को replace भी कर देना and यह जो basic mods है हमारे game में वो add हो चुके है अब आप लोग एक चीज़ notice कर सकते हो basic mods को install करने के बाद आपको game में एक folder create हो जाता है जिसका नाम है Clio and इस folder को हम लोग use करेंगे Clio mods को install करने के लिए अब बात करते है Clio mods के installation की तो इस file को मैंना भी GDN send से download किया था and मैं आपको इसको install करना सिखा देता हूँ तो इस Clio mod करना मैं cinematic camera mod and पहले मैं इसको extract कर लेता हूँ extract करने के पाद जो folder मिलेकर इसको open कर लेना अब इस folder के अंदर आपको काफी सरी Clio की जो file से वो देखने को मिल जाएंगी तो आपको इन files को कैसे install करना आपको बता देता हूँ तो सबसे पहले आप लोग Clio का जो folder इसको open कर लेना अब इस folder में आपको दो और folder मिल जाएंगे Clio text and Clio saves का अब इनका आप लोग use करेंगे इन files को install करने के लिए अब यह जो mod file है इसमें आपको तीन file देखने हों मिल जाती है जो पहली file उसको जो format है वो है .fxt जो second file है इसका जो format है वो है .txt और third file का जो format है वो है .cs अब जिन files का जो format है वो .txt and .fxt होता है उनको आपको डाइटली अपने Clio text folder मेंanni tapeys करना होता है तो मैं यहां से इन्धững file को copy करता हूँ and Clio text folder के तो इनको paste कर देता हु आप जो last file है, इसका format है .cs और इस file का आपको डाइटली अपने Clio की जो folder इसमें paste करना होता है remember आपको से02 ॐइसे को यहाँ से कॉपी करता हूं उपने चीड़ से इंस्टोल कर देता हूं तो इस तरीक इसे आप आप जो के mods में को इन्स्टॉल कर सकते हो इन्स्टॉलेशन काफी ज़ादा इजी होती है भरस आपको याद रखना है कि किस फैलो कहां पेस्ट करना है and clue mods के चैंस्ट्रोलेशन है वो सूपर ईसी होती है and आपको इस method को follow कर कर कि अपने GDS और इंडरेस गिम में जितने चाहिए उतने clue mods को इंस्ट्रोल कर सकते हो तो गैस आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद रहे तो वीडियो को like जरू करना and चैनल कोई subscribe कर लेना ऐसी amazing gaming videos देखने के लिए तो मैं मिलूँग आपसे next वीडियो में तब तक लिए thanks for watching